हेलो, राम राम जी सारा ने। आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल kitchen recipes में। लड्डू सभी को पसंद आते हैं और ये कई प्रकार के बनाए जाते हैं। तो आज हम एनर्जी और इम्यूनिटी को बढ़ाने वाले, साथ ही वजन कंट्रोल करने वाले और शरीर में खून की मात्रा बढ़ाने वाले गुड़ मुरमुरा या लाई के लड्डू बनाने जा रहे हैं। इसके लिए मैंने एक बड़े बाउल में तीन कटोरी मुरमुरा लिया है और साथ ही क्रश किया हुआ एक कटोरी गुड़ लिया है। सबसे पहले एक लोहे की कढ़ाई को गैस पर गर्म करने के लिए रखें। कढ़ाई गर्म होने पर उसमें मुरमुरा भूनने के लिए डाल दें। अब इन्हें चम्मच की सहायता से नीचे से ऊपर चलाते हुए हल्का सा क्रिस्पी होने तक भून लें। अब इन्हें एक प्लेट में निकाल लें। अब इसी कढ़ाई को दोबारा गैस पर रखकर एक चम्मच देसी घी डाल दें। घी गर्म होने के बाद इसमें गुड़ मिला दें। अब इसे धीमी आंच पर चलाते हुए पिघलने दें। ध्यान रखें, यहाँ पर गैस को तेज नहीं रखना है। मैंने यहाँ पर घी का प्रयोग इसलिए किया है ताकि गुड़ तली में नीचे चिपके ना। अब देखिए, हमारा गुड़ धीरे धीरे अच्छे से पिघल गया है। अब यहाँ ध्यान रखें कि यदि आपको कड़क लड्डू चाहिए तो गुड़ को थोड़ा ज़्यादा देर पकाएं और यदि आपको नरम लड्डू चाहिए तो गुड़ को थोड़ा कम देर पकाएं। अब यहाँ पर गुड़ की चाशनी चेक करने के लिए एक कटोरी पानी लेकर उसमें चाशनी टपका कर देखें। अब गुड़ उंगली से पकड़ने पर इकट्ठा हो रहा है तो लड्डू बनाने के लिए तैयार है। गैस को बंद कर दें और इस तैयार चाशनी में भुने हुए मुरमुरे डाल दें। ध्यान रखें, हमें सारे मुरमुरे एक साथ डालने हैं। अब इसे चम्मच से चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर लें। हमें यहाँ पर इसे जल्दी जल्दी मिक्स करना है, इसे ठंडा नहीं होने देना है। अब यह अच्छे से मिक्स हो गया है, इसे एक प्लेट में बाहर निकाल लें। इसके यहाँ पर हमें गरम-गरम के ही लड्डू बनाने हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पर एक कटोरी में पानी लिया है। पानी यहाँ पर हमने इसलिए लिया है ताकि हमारे हाथ ना जलें। अब पानी को दोनों हाथों पर लगाते हुए इन्हें गोल लड्डू की शेप दें। लड्डू यहाँ पर गरम-गरम में ही तैयार करें, ठंडा होने पर इसके लड्डू नहीं बन पाएंगे। यहाँ पर आप लड्डू का आकार अपनी पसंद के अनुसार दे सकते हैं। तो देर किस बात की, आप भी इसे अपने घर पर ज़रूर बनाइए और मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको रेसिपी कैसी लगी। और साथ ही प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।